नहीं लड़ूंगा।
स्वतः ही नहीं लड़ेंगे, घोषणा करते हैं आज आप।
बिल्कुल घोषणा कर दी कि अगला चुनाव हजारीलाल दांगी नहीं लड़ेगा, जिसको भी पार्टी है मेरी पार्टी अधिकृत करेगी उसको मैं साथ दूंगा और उनको भी चुनाव जिताऊंगा, चाहे मुझे कितनी मेहनत करनी पड़े।
हम्म। अच्छा, आप में क्या जादू है हजारीलाल जी कि आप तीन बार लगातार टिकट लेकर आ गए, और इनमें क्या कमियां रह जाती है जो टिकट मांगते हैं? इनको कमियां तो बता दो कि ऐसे टिकट नहीं मांगते, मैं जैसे मांगता हूँ वैसे मांगा करो। अच्छा, प्रियव्रत सिंह जी की दो दो कमियां बताइए मुझे कि ये इन कमियों के कारण वो हारेंगे चुनाव। दो कमियां आपके प्रतिद्वंदी की जानना चाहता हूँ आपके मुंह से। अच्छा हजारीलाल जी, मैं एक और दो अच्छाइयाँ भी बता दीजिए, प्रियव्रत सिंह जी की अच्छी बातें भी बता दीजिए दो।
काम भी किया है।
मैं आपके जनता भी जानना चाहती है कि हजारीलाल मास्टर क्या सोचते हैं प्रियव्रत सिंह जी के बारे में।
तो मैं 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 तो और
पिछली बार की हार में बाबू जी क्या कमी रह गई थी, और इस बार मना पाएंगे उन लोगों को जो आपसे नाराज़ थे? और अभी क्या है कि अट्ठाईस लोग तो टिकट मांग रहे थे इस विधानसभा से, तो उन अट्ठाईस लोगों के घर जाकर आप मनाएंगे कि नहीं मनाएंगे उनको? क्योंकि बड़े नाराज़ अभी तो उनको खाना ही अच्छा नहीं लग रहा होगा कि यार हमको टिकट नहीं मिला, डोकरा फिर जीत गए टिकट लेने में। जी नमस्कार राजगढ़ वासियों, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप mharo Rajgarh का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। टिकट मिल चुका है और टिकट मिलने की सबसे पहले बधाई देते हैं, और ये पहला इंटरव्यू होगा टिकट मिलने के बाद, तो इनके विचार भी जानेंगे, इनकी विचारधारा भी जानेंगे। वैसे मुझे खिलचीपुर के दोनों नेताओं का इंटरव्यू लेने में बड़ा मज़ा आता है सर, एक प्रियव्रत सिंह जी और एक हजारीलाल जी दांगी, और इनसे तकरार करने में, इनसे नोकझोंक करने में, बहस करने में बड़ा नॉलेज मिलता है, मुझे ज्ञान मिलता है, इसलिए इनसे कड़वे सवाल भी पूछेंगे। लेकिन सबसे पहले टिकट मिलने पर बहुत बहुत शुभकामनाएं।
धन्यवाद। राजगढ़ जिले में अभी वर्तमान चुनाव में सबसे पहले खिलचीपुर विधानसभा क्षेत्र का निर्णय हुआ है और मैं मुझे बड़ी खुशी है कि जो पहला परिणाम जो संगठन वालों ने दिया है वो खिलचीपुर के लिए दिया है, और खिलचीपुर में भी हजारीलाल दांगी के नाम से, हजारी मास्टर के नाम से जो दिया है, मैं मेरे संगठन के सभी पदाधिकारी माननीय प्रधानमंत्री जी से लेकर के और मुख्यमंत्री जी से लेकर संगठन के सभी नड्डा जी, अमित शाह जी, बी डी शर्मा जी, हितानंद जी और जितने संगठन के लोग काम कर रहे थे, माननीय नरेंद्र सिंह जी तोमर जी, कैलाश विजयवर्गीय जी, जितने वरिष्ठ लोग हैं मेरे, मैं उनका आभारी हूँ कि उनने मेरे ऊपर विश्वास जता करके और मुझे टिकट वापस दिया है। मुझे ही शंका थी कि मुझे टिकट नहीं मिलेगा, लेकिन मुझे मेरे मन में ये था कि शायद पहले ये निर्णय हुआ था कि सत्तर के पार वालों को टिकट नहीं देंगे, लेकिन संगठन ने निर्णय लेकर के और मुझे टिकट दिया है।
अच्छा, आपको थी शंका?
जो मेरे ऊपर विश्वास जताया तो मैं उनके विश्वास में खरा उतरने की पूरी कोशिश करूंगा।
अच्छा, एक इंटरव्यू मैंने आपका लिया था, उसमें आ, मैंने आपसे पूछा था कि प्रियव्रत सिंह जी को आप टक्कर दे सकते हैं क्या, तो आपने बोला था कि प्रियव्रत सिंह जी ही मुझे टक्कर दे सकता है और मैं ही एक इकलौता आदमी हूँ जो प्रियव्रत सिंह जी को टक्कर दे सकता है। तो वो बात तो अभी सच निकल गई, लेकिन टक्कर होगी कि नहीं होगी दोनों के बीच में?
2013 में भी टक हमारे दोनों के बीच में टक्कर हुई और उस टक्कर में मुझे सफलता मिली। 2018 में भी हमारे दोनों के बीच में चुनाव हुए, टक्कर हुई, बहुत कसमकस का चुनाव हुआ।
हम्म।
उनने मुझे हराया, मैंने मेरी हार स्वीकार करी। और
अच्छा, पिछली बार की हार में बाबूजी क्या कमी रह गई थी और इस बार मना पाएंगे उन लोगों को जो आपसे नाराज़ थे? और अभी क्या है कि 28 लोग तो टिकट मांग रहे थे इस विधानसभा से, तो उन 28 लोगों के घर जाकर आप मनाएंगे कि नहीं मनाएंगे उनको? क्योंकि बड़े नाराज अभी तो उनको खाना ही अच्छा नहीं लग रहा होगा कि यार हमको टिकट नहीं मिला, डोकरा बा फिर जीत गए टिकट लेने में।
ऐसा ही बात नहीं है। अभी जो 2023 का चुनाव है उसमें भी हजारीलाल दांगी और प्रियव्रत सिंह के बीच में आपस में टक्कर है। और चूंकि तेरह में मैंने उनको हराया था, अट्ठारह में उनने हरा दिया, अब तेईस में फिर बारी है, तो मैं निश्चित प्रेम से, बहुत प्रेम से प्रियव्रत सिंह जी को मात दूंगा और भारतीय जनता पार्टी को भारी बहुमत से जिताऊंगा। मुझे मेरे कार्यकर्ताओं पे भरोसा है, इस क्षेत्र की जनता के ऊपर भरोसा है। इस क्षेत्र की जनता ने सर्वे में मुझे सत्तर परसेंट
नहीं, ऑप्शन नहीं था ना आपके अलावा पार्टी के पास। अब वो ऑप्शन नहीं था तो वो क्या उस ऑप्शन को भुना पाएंगे? और पिछली बार क्या कमी रह गई थी कुछ, मतलब आप बता सकते हैं अंदर की बात?
बता रहे बता रहे बता रहे मैं पिछली बार मेरे की कोई कमी नहीं थी, कार्यकर्ताओं ने बहुत मेहनत करी, लेकिन कुछ टिकट नहीं मिलने की वजह से कुछ लोग मेरे साथी मेरे से नाराज़ हुए। उनने उनके समाज के लोगों से मुझे वोट नहीं देने दिया, वो मेरे से नाराज़ रहे। अब मैं क्योंकि फिर टिकट में सबने टिकट मांगे हैं और मुझे उम्मीद है मैंने उनमें से कुछ लोगों को तो समझा लिया है और जो दो चार और बचे हैं मैं उनसे प्रत्येक से व्यक्तिगत संपर्क करूंगा, लेकिन दो दिन के अंदर सारे लोगों को मैं समझा बुझा करके और पार्टी को एक सूत्र में बांधने का कोशिश करूंगा और मुझे उम्मीद है मैं उसमें सफलता मुझे मिलेगी। आज सारा नेतृत्व, भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व बहुत मेहनत कर रहा है। सारा नेतृत्व ने ये निर्देश दिए हैं वरिष्ठ नेतृत्व ने कि भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्यकर्ता अलग नहीं जाएगा, संगठित होकर काम करेगा। और मुझे उम्मीद है मेरे यहाँ के जो लोग अभी एक दो तीन और हैं, मैं एक दो दिन में उनको समझा बुझा के ला दूँगा, मान जाएंगे।
मतलब आप समझाएंगे तो मान जाएंगे वो पक्का।
मुझे विश्वास है, आत्मविश्वास है। क्यों कि मैंने उन कार्यकर्ताओं को भी जब से मैं BJP में आया हूँ साथ दिया है, साथ लेके चलता हूँ मैं। मेरा एक, मेरी हमेशा मानसिकता रही है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। इस फार्मूले का
अच्छा, क्षेत्र की जनता भी उनके मन में आपके लिए दया भाव भी है। दया भाव ये है कि हजारीलाल दांगी जी का यह आखिरी चुनाव है, तो आ, आप घोषणा करेंगे कि ये मेरा आखिरी चुनाव है?
मैं मैंने मैंने तो जनता के बीच में जाता हूँ तो यही बात कहता हूँ कि मुझे तो किस्मत से टिकट दे दिया है पार्टी ने, इस बार भैया मेरी लाज रख दो, मुझे चुनाव जिता दो और मेरा ये आखिरी चुनाव है। इसके बाद मुझे उम्र के हिसाब से भी पार्टी टिकट नहीं देगी, तो मैं आगे आने वाले समय में सब जिसको भी पार्टी अधिकृत करेगी मैं आप लोगों की मदद करूंगा, आपको चुनाव जिताऊंगा, आपको जिताने में कोई कसर नहीं रखूंगा।
हम्म
लेकिन अभी सारे कार्यकर्ता मिलके और मेरे साथ जुड़ के रहो। और मैंने मैं लोगों गांव में भी जनता से यही अपील करता हूँ, मैंने कि आप ये मार साहब को बुढ़ापो है, पर इस बार पहली आखिरी चुनाव है मेरा, तो इस चुनाव में मेरी लाज रख दो।
हम्म
तो मुझे उम्मीद है कि सत्तर परसेंट जनता ने मेरे ऊपर विश्वास जताया है सर्वे में,
हम्म
तो मैं निश्चित अच्छे मतों से जीतूंगा। भारतीय जनता पार्टी
आखिरी चुनाव मतलब जीत कर जाएंगे,
जीत के जाऊंगा आखिरी चुनाव, और उसके बाद में फिर मैं चुन में स्वतः ही मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा।
स्वतः ही नहीं लड़ेंगे, घोषणा करते हैं आज आप।
बिल्कुल घोषणा कर दी कि अगला चुनाव हजारीलाल दांगी नहीं लड़ेगा, जिसको भी पार्टी है मेरी पार्टी अधिकृत करेगी उसको मैं साथ दूंगा और उनको भी चुनाव जिताऊंगा, चाहे मुझे कितनी मेहनत करनी पड़े।
हम्म। अच्छा, आप में क्या जादू है हजारीलाल जी कि आप तीन बार लगातार टिकट लेकर आ गए, और इनमें क्या कमियां रह जाती है जो टिकट मांगते हैं? इनको कमियां तो बता दो कि ऐसे टिकट नहीं मांगते, मैं जैसे मांगता हूँ वैसे मांगा करो।
माननीय राठौड़ साहब, मैं जब से राजनीति में आया हूँ, चाहे मैं पद पे रहा हूँ चाहे पद पे नहीं रहा हूँ, लेकिन मैंने जनता का जीवित संपर्क नहीं तोड़ा है। जनता के बीच में रहा हूँ, जनता की सेवाएं की हैं, कार्यकर्ताओं का मान सम्मान किया है, कार्यकर्ताओं के साथ लड़ झगड़ के काम करता हूँ और कार्यकर्ता जहाँ कह देता हूँ वहाँ खड़ा रहता हूँ। उसी का परिणाम था कि खिलचीपुर विधानसभा क्षेत्र की चारों नगर पंचायत में भारतीय जनता पार्टी को जिताने में हम चलो हम लोग सफल हुए थे। सारे कार्यकर्ताओं को लेके मैं साथ चला, बाहर का कोई नेता नहीं आया, लेकिन हमने स्थानीय स्तर पर ही हम लोगों ने चारों नगर पंचायत जिताई।
अच्छा, वो नगर पंचायत जिताने का कारण ही तो नहीं है कि आपको टिकट मिला?
अब हो सकता है तो पार्टी वालों ने जो ऊपर जो संगठन वालों ने विचार किया हो कि मास्टर जैसा कोई मेहनत करने वाला है नहीं और प्रियव्रत सिंह जी से टक्कर भी वही ले सकता है, उस हिसाब से भी दिया हो, या सर्वे में भारतीय जनता पार्टी ने नहीं लिया था कि सर्वे की रिपोर्ट के आधार पर देंगे, तो चूंकि सर्वे रिपोर्ट में मेरा उनको सत्तर परसेंट जनता ने मुझे विश्वास दिया था, तो उस हिसाब से मतलब कहीं ना कहीं तो मेरे ऊपर विश्वास किया होगा, कहीं ना तो देखा होगा।
हम्म। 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 हम्म।
तीन बार तेरह, अट्ठारह और तेईस, तीन बार मुझे भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया है। मैं बहुत आभारी हूँ, बहुत ऋणी हूँ पार्टी का। मैं जब तक जिंदा रहूँगा तब तक भारतीय भारतीय जनता पार्टी का लिए काम करूँगा।
अच्छा, फिर मतलब ये है कि आपका ये आखिरी चुनाव है तो फिर वंशवाद तो नहीं होगा ना? आपके कोई चहीते, कोई आपके बेटे, पोता पोती जो भी हो, उनको टिकट तो नहीं दिलवाने का प्रयास करेंगे ना आप?
मैं मैं टिकट नहीं मांगूंगा, ना वंशवाद के चक्कर में मैं पड़ूंगा। ठीक है, अगर मान लो मेरा बेटा मगर कभी उस समय चुनाव जब होगा अगर टिकट मांगेगा तो बेटा बेटे के लिए काम करेगा, लेकिन मैं मेरी जीवान से नहीं कहूँगा।
हम्म।
मेरे मेरे
मतलब अपना बेटा, आपका बेटा आपकी पे, मतलब उनके दम पे टिकट मांगेगा।
वो उनकी दम पे कुछ भी करे, लेकिन मैं मेरी जीबान से नहीं कहूँगा कि मेरे बेटे को टिकट दो।
हम्म। हम्म।
वंशवाद वाली बात हजारी मास्टर नहीं करेगा, नहीं तो फिर कांग्रेस में और BJP में क्या फ़र्क है।
अरे क्या बात है। अच्छा, खिलचीपुर के लिए क्या करेंगे आप? खिलचीपुर के लिए क्या कमियां आपको लगती है? दरबार ने ऐसे क्या काम नहीं किए जो आप करवाएंगे? ये तमाम सारी कमियां बता दीजिए।
मैं
आपको मौका मिला है दरबार पर बरसने का, बरस पड़िए थोड़ा सा।
मैं मैं एक बात बता दूं, हजारी मास्टर कांग्रेस से विधायक रहा, BJP से विधायक रहा। विधायक रह करके मैंने जितने काम किए हैं, दरबार तीसरी बार विधायक है, कैबिनेट मंत्री बने, लेकिन आपसे एक बात बता दूं, खिलचीपुर के चारों तीन जो खिलचीपुर का college, Jirapur college, Chhapeda college, college की व्यवस्था हजारी मास्टर ने की।
हम्म। हम्म। वो, वो तो उनका नाम उनका ठप्पा लगवा रहे हैं ना वहाँ पर कि मैंने किया है, तो ये तो मेरे कार्यकाल में बने।
झूठ बोलते हैं। हजारी मास्टर विधायक था जब मैंने भूमि भूमि पूजन कराया था लक्ष्मण सिंह जी से।
हम्म। हम्म।
लक्ष्मण सिंह जी सांसद थे, इनने तो मना किया था कि वहाँ बलरा पे मत ले जाके क्यों भूमि पूजन कर रहे हो।
हम्म।
मैंने भूमि पूजन कराया और जन भागीदारी से बिल्डिंग बनाई कॉलेज की। जीरापुर कॉलेज की बिल्डिंग जन भागीदारी से बनाई है। छापेड़ा कॉलेज मेरे मैं विधायक था और जीरापुर की आम सभा में घोषणा कराई थी, उसमें कॉलेज खुला है और बिल्डिंग भी हमने मंजूर कराई है और जो आज बन के तैयार है।
अच्छा, भूमि पूजन की आप बात कर रहे हैं तो कुंडालिया डैम का भूमि पूजन तो कांग्रेसियों ने किया था, फिर आपने भी फोटो सेशन करवा लिया वहाँ पर, तो ये तो गलत बात है।
कहाँ किया था भूमि पूजन? तो हमने किया था।
माननीय मुख्यमंत्री जी आए थे।
नारायण सिंह आमला जी आमलाबे जी का इंटरव्यू ले रहा था, बोले मैंने मारा हाथ से दस्तखत करया।
नहीं, कहाँ करया वहाँ बता दे, कोई शिलालेख पे बता दे, कहीं इनका नाम नहीं। मैं आपसे बता दूं, माननीय मुख्यमंत्री जी ने ही भूमि उसको डैम का सैंक्शन किया है और उसकी स्वीकृति शिवराज सिंह जी ने कराई।
हम्म। हम्म।
सांसद रोडमल जी नागर थे, हजारी मास्टर भी विधायक था यार, उस समय उसका भूमि पूजन हुआ है।
हम्म। हम्म।
अगर ये ऐसा कहते हैं, आज Kundaliya dam, Mohanpura dam, Parvati dam, ये माननीय मुख्यमंत्री जी की देन है, जो राजगढ़ जिले में एक आज आज आपसे बता दूं कि कोई गांव ऐसा नहीं बचेगा जिसमें इन सिंचाई योजनाओं की वजह से पीने का पानी और हर खेत में पानी जो पहुंचेगा, ये माननीय मुख्यमंत्री जी की देन है, भारतीय जनता पार्टी की देन है।
हम्म।
अब ये कहते हैं तो गलत बात है।
हम्म।
और मैं एक बात बता दूं, आज प्रधानमंत्री सड़क पूरे गांव-गांव में बनी है।
हम्म।
ये कह रहे हैं कि मैंने हमने बनाया, तो तुमने एक बनाई हो तो बता दो, तुमने ये प्रधानमंत्री सड़क केंद्र की योजना केंद्र में ये जब थे कांग्रेस की सरकार थी क्या, भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री थे, और उनकी देन है कि जो सारी सड़कें बनी है।
हम्म।
सड़कें पहले आप भी देख लो, आप जीरापुर से आपके गांव संडावता तक जाते हैं या संडावता से पचोर जाते हैं या इंदौर जाते हैं।
अच्छा, ये तो ये ये भी सेंक्शन हुआ है, अभी हो जाएगा रोड तो, लेकिन दिक्कत तो आपको भी होती होगी उस वाले रोड पर।
नहीं, अभी जो रोड की हालत संडावता से छापेड़ा में बीच में खराब है, इसमें कोई दो मत नहीं, जिसकी हमने पीएस से भी बात करी है, मैंने खुद ने बात करी है, और उसका अभी टेंडर वेंडर भी हुआ है, सेंक्शन भी हो गई है, बाईपास भी बन रहे हैं, अभी सेंक्शन हुई है।
हम्म। हम्म।
अब ये प्रियव्रत सिंह जी कहते हैं कि मैंने कराई, आप ये बता दो, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, कर भारतीय जनता पार्टी, अरे तुम जब मानते कि तुम मंत्री थे उस समय सैंक्शन करा के काम चालू करा दे तो तु, तु, तुम्हारा काम होता।
हम्म। हम्म।
अब आज हम लोग करा रहे हैं और तुम बड़े,
मतलब ये एक प्रियव्रत सिंह जी श्रेय लेने का काम करते हैं, आप ये बोल रहे हैं।
बस मान प्रियव्रत सिंह जी का काम है श्रेय लेना।
हम्म।
और मैं आपसे एक बात और बता दूं, इनकी ये हालत है कि इनने जब पहली बार चुनाव लड़ा था, गांव में जाके जो घोषणाएं की थी, आज तक उन घोषणाओं का पैसे गांव में नहीं पहुंचा।
हम्म।
अभी आज लोग बाग ये पक्का नहीं, मैं कह रहा हूँ नहीं, गांव में कई
अच्छा, नहीं पहुंचा पक्का? तो हमने गांव काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि दरबार तो बड़े जबान के पक्के आदमी हैं और
खाए के पक्के हैं। आज मैं अभी मेरी गाड़ी में लिस्ट रखी है, इनको जितनी राशि मिली है उतनी राशि ये कभी की सैंक्शन करा चुके हैं और वितरण कर चुके हैं।
हम्म।
आज जहाँ जा रहे हैं दस लाख दे दूंगा, पाँच लाख दे दूंगा, और एक पैसा इनके अकाउंट में नहीं, कहाँ से दे देंगे? अगर ये मान लो अभी तक जो पहले चुनाव में इनने घोषणा कर दी वो पूरी नहीं करी, कहाँ से पैसा दे देंगे?
हम्म।
पर झूठी घोषणा कर रहे हैं, जहाँ जाए वहीं झूठा भूमि तरह से गांव को लोग बेचारे भोले भाले लोग हैं, उनको गफला गफलू के भूमि पूजन करने के राजा साहब।
तो अभी अभी गपला गपला की जीत नहीं जाए वो आपसे। <laughs> ये भी है ना पॉइंट तो।
अब अब तो हजारी मास्टर मैदान में है नहीं, एक एक बात रखूंगा जनता के बीच में, जनता को बताऊंगा कि इनने क्या किया और हजारी मास्टर ने क्या किया। यहाँ जितना विकास हुआ है सब भारतीय जनता पार्टी की सरकार और हजारी मास्टर ने किया। चाहे मैं भी का, पहले कांग्रेस में रहा तब भी मैंने बहुत काम किया, और आज मैं BJP में हूँ तो भी मैंने बहुत काम किया। इस क्षेत्र में जो मैंने काम किया है प्रियव्रत सिंह ने कुछ नहीं किया है।
अच्छा, प्रियव्रत सिंह जी की दो दो कमियां बताइए मुझे कि इन कमियों के कारण वो हारेंगे चुनाव। दो कमियां आपके प्रतिद्वंदी की जानना चाहता हूं आपके मुंह से।
मैं तो ये कह रहा हूँ कि इनने जितने वायदे किए हैं गांव में एक पैसा नहीं दिया।
हम्म।
दूसरी बात, ये कोई एक स्थायी काम इनने ऐसा नहीं किया। आज ये बड़ी बड़ी बातें करते थे कि मैं यहाँ का ये फलाना कॉलेज खुलवा दूंगा, खुल गया क्या? इनने एक यहाँ कॉलेज के लिए घोषणा करी थी कि मैं यहाँ कृषि कॉलेज कौन सा वेटनरी कॉलेज वेटनरी कॉलेज खुलवाऊंगा, जो आज तक कहीं पता नहीं।
हम्म। हम्म।
अगर इनमें दम थी तो ये जब मंत्री थे उस समय उसका आर्डर करा देते, उसका भूमि पूजन करा देते और उसका काम चालू करा देते तो आज धरातल पे होता। इनने एक काम नहीं किया जो इस क्षेत्र के लिए होना चाहिए था।
हम्म।
छोटी मोटी सड़कें जो बची थी, एक कोई सड़क, एक सड़क, एक आध सड़क इनने उस समय बनाई होगी, बाकी तो इनने मेरे हिसाब से कोई विकास का काम नहीं किया है।
अच्छा हजारीलाल जी, मैं एक और दो अच्छाइयाँ भी बता दीजिए, प्रियव्रत सिंह जी की अच्छी बातें भी बता दीजिए दो। मैं आपके जनता भी जानना चाहती है कि हजारीलाल मास्टर क्या सोचते हैं प्रियव्रत सिंह जी के बारे में।
तो मैं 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 तो अगर उनने अच्छा किया होता तो मैं बता देता, अच्छा काम किया ही नहीं तो बताऊं क्या। और ये
व्यक्तिगत तौर पे तो अच्छा ही बता दीजिए, व्यक्तिगत आदमी कैसे हैं?
नहीं, व्यक्तिगत आदमी राजा महाराजा है, बात कर देते हैं और उसके बाद उस पर ध्यान नहीं देते हैं, यही उनमें एक कमी है। इसी की वजह से आज लोगों को लोभन लो, प्रलोभन दे दे करके और इनने जो झूठे वायदे किए हैं वो इनने पूरे नहीं किए हैं, इसलिए जनता इनको नकार रही है, बिल्कुल नकारेगी।
पक्का ना करेगी। कितने वोटों से जीतेंगे? आखिरी सवाल।
मैं आपसे एक बात बता दूं, मैं आपको लिख के दे दूं, मैं छत्तीस हजार से ऊपर वोट से जीतूंगा।
छत्तीस हजार से ऊपर घोषणा है पक्की।
छत्तीस पक्की घोषणा,
मतलब पिछली बार जो लोग रूठे थे उनको मना कर।
वो सबको मना लूंगा और जितने रूठे थे उनको भी मना लूंगा, और नौ मतदाता है उनको भी मैं मेरे पक्ष में, क्योंकि नौ मतदाता जितने हैं सारे नौ मतदाता मोदी जी और शिवराज सिंह जी के दीवाने हैं। क्योंकि जितनी महिला बच्चियाँ आज नौ मत नौ मतदाता बनी हैं उनको मालूम है कि हम मामा हमारा मामा की भांजे और भांजियाँ बहुत खुश हैं। कॉलेज में वो आज देखो स्कूटी दे रहे हैं, लैपटॉप दे रहे हैं, विदेश पढ़ने के लिए भेज रहे हैं, सारी सुविधाएं उपलब्ध करा रहे हैं। तो सारे बच्चे लाडली बहना योजना जो चालू करी है, लाडली बहना गांव में जाके देखे तो सर कई महिलाएं इनसे कह रही है कि मामो देतो रियो बापड़ो माँ। आज
नहीं पर लाडली बहना में भी कई सारे लाडली बहनाओं को फॉर्म ही नहीं भरा रहा, तो कि कहीं
जो जो जिन लाडली बहना उनका फार्म नहीं भराए थे उनने दोबारा तारीख बढ़ाई। उसके बाद जो और बच गई उनके लिए भी अभी
आप बात करेंगे मुख्यमंत्री जी से?
मैंने बात करी, मैंने माननीय मुख्यमंत्री से कही तो उनने, मैंने एक बार जब मैं मिला था तो मैंने कहा साहब जो शेष बहनें बची है उन बहनों को लिए एक भी, तो उन्होंने की कि उनकी तारीख बढ़ाएंगे, उनसे आवेदन लेंगे, सारी महिलाओं को अपन उससे जोड़ेंगे उस योजना से और उनका लाभ उनको दिलाएंगे।
हम्म। हम्म। क्या बात है हजारीलाल जी, मतलब छत्तीस हजार से ऊपर इस बार।
बिल्कुल छत्तीस हजार से ऊपर बोर्ड से जीत।
अच्छा, मैं ना खिलचीपुर का कोई भी वीडियो डालता हूँ ना तो लोग काफ़ी नीचे कमेंट कर करके आपके बारे में यूनिक यूनिक नारे बोलते हैं कि माफ़ करो महाराज अब की बार हमारा मार साहब, तो मतलब इस तरह से बहुत अच्छे यूनिक यूनिक नारे बोलते हैं। तो उन लोगों से थोड़ा अपील कीजिए कि आपको वोट क्यों दे। एक लास्ट आपके लिए भी फ़ायदेमंद रहेगा, उम्मीद है आप इसको बाद में वायरल भी करवा सकते हैं कट करवा के। क्यों दे आपको जनता वोट?
नहीं, जनता एक तो क्या है, हजारी मास्टर सड़क का आदमी है, गांव का रहने वाला है, किसान का बेटा है और 24 घंटा उपलब्ध होने वाला आदमी है। गांव के लोगों को क्या चाहिए, ऐसा आदमी की ज़रूरत है गांव वालों को जो हमें 24 घंटा उपलब्ध रहे, सुख दुख में उनके बीच खड़ा रहे। मैं आज अगर मान लो नहीं विधायक हूँ, लेकिन उसके बाद में भी हजारों लोगों का इलाज कर रहा हूँ। मैं चिट्ठी लिखता हूँ, भोपाल जाता हूँ, मुख्यमंत्री जी से पैसे मंजूर करवाता हूँ।
हम्म, हम्म,
और माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो योजना चला रखी पाँच लाख तक निःशुल्क सम, जो संबल आयुष्मान कार्ड, आयुष्मान कार्ड बनाता हूँ और अस्पतालों में फ़ोन करता हूँ, वहाँ मिलने जाता हूँ, भर्ती कराता हूँ लोगों के लिए।
हम्म, हम्म,
अगर मान लो आज कोई भी बीमारी में दुख सुख में अगर है तो मैं उनके बीच जाता हूँ, उनसे बात करता हूँ, उनकी हर संभव मदद करता हूँ।
हम्म,
आज यहाँ छोटा से छोटा काम भी अगर किसी गरीब के होता है, आप देख रहे हो मेरे यहाँ भीड़, ये
हम्म। तो ये तो प्रियव्रत सिंह जी के वहाँ भी रहती है, मैंने देखा है वहाँ भी।
वो तो विधायक है, मैं तो विधायक नहीं था, लेकिन इसके बाद में उनके यहाँ से मेरे यहाँ ज़्यादा भीड़ रहती है। इसलिए भीड़ रहती है कि लोगों को मेरे ऊपर विश्वास है कि मार साहब के पास जाएंगे तो मार साहब हमारी मदद करेगा, हमारा काम कराएगा और हमारी सुनेगा। तो और मैं कभी बारह एक बजे नहीं, मैं ठीक नौ बजे मेरे कार्यालय में आता हूँ। नौ बजे से लोगों से मिलना चालू करता हूँ, रात को ग्यारह बजे बारह बजे तक मिलता हूँ, जब तक जनता मेरे पास में आती है, सबकी बात सुनता हूँ, इसलिए लोग मुझे पसंद करते हैं।
एक एक बस ज़्यादा समय नहीं खाऊंगा, एक मतलब जातिगत वो पूछना नहीं चाहिए मुझे इस समय, लेकिन फिर भी मेरे पास एक जातिगत सवाल आया था कि दांगी और सौंधिया के बीच में बनती नहीं है और सौंधिया समाज के काफ़ी वोट हैं यहाँ पर, तो उनको कैसे अपनी ओर खींचेंगे?
भाई साहब, जो इस तरह की भ्रांतियाँ फैलाते हैं वो समाज को बांटने वाली शक्तियाँ हैं। आज की तारीख में न तो दांगी, सोंधिया, गुजर कोई अलग नहीं है। सारे लोग किसान हैं, गरीब परिवार के लोग हैं। सोंधिया, दांगी और गुजर हम सब मिलके आपस में एक जगह बैठ के काम करते हैं। हमारा भारतीय जनता पार्टी जिले का अध्यक्ष ज्ञान सिंह गुजर हैं। तो सोंधिया समाज से देवी सिंह जी सोंधिया संगठन का जिले का महामंत्री है।
मतलब पहले से ही आप फील्डिंग जमा जमा के रखते हैं कि चुनाव कैसे जीतना है।
और सारे समाज के लोगों को संगठन में हमने जोड़ा है, सारे लोगों को साथ लेके चल रहे हैं, सारे लोग संगठित होकर काम कर रहे हैं। उसका परिणाम आज की तारीख में कोई अलग अलग नहीं है। दांगी, सोंधिया, गुजर हम सब एक हैं।
क्या बात।
इस क्षेत्र में अन्य समाज के लोग भी हैं जो सारे समाज के लोगों को हम साथ लेके चल रहे हैं।
हम्म,
मैं आपको एक बात बता दूं कि आज मेरे मंडल माचलपुर का अध्यक्ष हनुमान पाटीदार समाज से, जीरापुर मंडल का अध्यक्ष विष्णु पवार सोंधिया समाज से अध्यक्ष है, छापेड़ा मंडल का अध्यक्ष निर्मल लाला है जो मेड़तवाल समाज से हैं, और खिलचीपुर का मंडल अध्यक्ष बद्रीलाल दांगी है जो दांगी समाज से हैं।
हम्म, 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 हम्म,
अगर ये तालमेल हम नहीं बिठाते तो आज हमें कौन साथ देता। और हमारे इस खिलचीपुर विधानसभा का जो संयोजक है वो मुकेश राठौड़ है जो राठौड़ समाज से आता है।
हम्म, हम्म। मतलब पहले से ही फील्डिंग जमा रखी है सामाजिक तौर पर, मैं वही तो बोल रहा हूँ आपसे, पहले से ही आपने समझ रखा है कि चुनाव कैसे जीतना है।
जो हमारी पार्टी का नारा है सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास और सबका साथ।
हम्म,
इस हिसाब से हमने पार्टी के निर्देश के ऊपर पूरी खिलचीपुर विधानसभा में ऐसा समीकरण बिठाया है कि सारे समाज को जोड़ते हुए आज हमारे साथ जो मोर्चे हैं उन मोर्चों में भी अलग-अलग समाज के लोगों को हमने बिठा रखा है।
हम्म, क्या बात।
सारे संगठन में पदाधिकारी, कार्यकर्ता, सारे समाज के लोगों को जोड़ रखा है। यहाँ तक कि एससी वर्ग से लगा के ब्राह्मण समाज, हमारा दिनेश पुरोहित ब्राह्मण,
हम्म, वो तो नाराज होंगे ना, अभी बात हुई कि नहीं उनसे, क्योंकि आपके बाद तो उन्हीं का नंबर था, मतलब
बात होगी मेरी कल, कल मेरी बात हो गई है,
नाराज थे कि नहीं?
कोई नाराज़ नहीं, मेरे से कोई नाराज़ नहीं। अरे हजारी मास्टर की जुबान में वो मिठास है कि जो नाराज़ होगा वो भी खुश हो जाएगा। और
<laughs> ये तो मैंने मानी है, मैं भी नाराज था आपसे। <laughs> चलिए, बहुत अच्छा इंटरव्यू रहा आपका, और आपको अग्रिम शुभकामनाएं हमारी, और आप चुनाव जीते और भगवान करे कि जब अगली बार हम बैठे, वैसे चुनाव के पहले दो तीन बार और आपके पास आ जाऊंगा मैं, जनता के कमेंट में जो सवाल आएंगे वो पूछना होगा आपसे।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और भगवान करे आप विधायक बने, विधायक बनकर आपका इंटरव्यू हम करें और पहला हमारा ही इंटरव्यू हो <laughs>
लेना ही है आपको, आप चिंता मत करो, विधायक विधायक बनूंगा और मैं आपको पहला इंटरव्यू भी दूंगा।
विधायक की कुर्सी पर।
और एक बात बता दूं, मैं तो आपसे यही आग्रह करूंगा कि आप भी इसी राजगढ़ ज़िले के हैं, सारंगपुर विधानसभा के हो, तो अपन सबको मिलके राजगढ़ ज़िले का विकास कैसे हो उसके लिए अपने को क्या प्रयत्न करना चाहिए। आपका भी सुझाव हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो हम आपका सुझाव भी चाहेंगे, आपका सहयोग भी चाहेंगे और हम और आप सब मिल करके और ज़िले का विकास करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। ऐसे तालमेल बिठा के अपन सब काम करेंगे।
चलिए बाबू जी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत चाणक्य है लेकिन आप <laughs> ये आखिरी में कहूँगा। तो ये हजारी लाल जी मास्टर थे और इनको टिकट मिला है और यकीनन इनको टिकट मिला है तो खिलचीपुर में हलचल भी मची है, थोड़ी सी हलचल मची है दरबार के महकमे में भी कि भैया हजारीलाल मास्टर जी आ रहे हैं अब तो सामने, तो कैसे तोड़ निकालेंगे इस बार।
यार चाय बुलाओ जल्दी कर, कप में दीजिए।
तमाम सारी चीज़ें हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।